हेलो दोस्तों स्वागत है आपका क्लासिक टेक्नॉलोज यूटूब चैनल पर मियूँ हूँ आपका दोस्तों और इस चैनल का होस्ट आखा आज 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 आपसे बाते करने आ रहा हूँ Global Edge Opcampus Drive के बारे में जो एक Capgemini की sister and brother company है जो एक module handle करती है Capgemini engineering की ओके तो दोस्तों उसको apply कर रहे हो तो आपके लिए एक वीडियो के description में WhatsApp group की link मिलेगी जल्दी सी जाके join हूँ क्योंकि further सारे updates और discussion platform को आपर मिल जाएगा जल्दी सी जाके WhatsApp group को join हूँ क्योंकि बहुत कम slots WhatsApp group में available है ओके तो आज हम बात करने जा रहा है Global है जो आपके आपस लवे के बारे में तो उससे पहले में आपको बता दो दोस्तो अगर आपके career में gap है तो an academy real level test जीजिए क्योंकि वहाँ से क्या होता है पता है आपको कोई भी gap कोई भी experience कोई भी रेजिम में matter नहीं करता just matters in only skills 19 plus categories है 19 plus domains है जहाँ पर test clear कर सकते हो बिल्कुल free of cost की test है अगर according to CIME report दोस्तो 5.1 crore जो भी अप्लिकेंट से वह unemployed है उसमें से 1.7 crore women's unemployed है तो यहाँ पर real stories दे सकते हो कुछ women's के स्वाथी रानी जी यह चार है greedy games में तो उनका जो भी career start हो चुका था sales वे फिर भी आज ओ एक अचार है और दोस्तो निशाग गुपता जी का as a business development executive work कर रहे है यह सारे हो गए दोस्तों सीन्स यहाँ पर 200 प्लस companies start-ups product-based companies आने के डिमी रिलेविल यह तो हायर कर रही है और रोल है दोस्तों software analyst का है qualification है भी बी टेक बैज दोस्तों 2022 experience की कोई भी जरुरत नहीं है and salary दोस्तों up to 4 LPA की salary है and job location होगा बैंगलोर में and दोस्तों last date है इसका 22 July है तो उससे पहले जल्दी आपके जितनी भी दोस्ते उनको फॉर्वर कर दीजिए आपके college के group में भी इसको फॉर्वर कर दीजिए वीडियो को क्यूंकि उनको पता चले कि यह off-campus recruitment आई है ओके तो eligibility criteria देखेंगे जैसे कि 65% का criteria चाहिए passing out 2022 होना चाहिए and specialization बेटका CES and electronics and communication engineer and information technology होनी चाहिए service agreement होनी चाहिए दोस्तो 24 months effective date of the employment technical skills good attitude and analytical C++ programming skills होनी चाहिए and basic Linux और good knowledge होना चाहिए उसके उपर internal concepts के उपर and very good communication skills you have to okay next selection process aptitude होनी के बाद C programming test होगा then technical round then HR round जैसी दोस्तो डबल click to apply and over click करोगे यह से कुछ interface आपके सामने आएगा तो यहां से आपको ही आखरना है scroll down करना है सारे details आपको यहां पर fill करना है एक बार email verify करने के बाद ही details open होंगे fill करने के बाद तो submit कर देना है okay submit करने के बाद आपका candidature जाएगा दोस्तो review के लिए review हो जाएगा अगर eligibility pass कर करते हो तो दोस्तों आपको next process का mail आएगा तो अगर next process का mail नहीं आया तो आपके resume में problem है क्योंकि आपका resume ATS-based resume नहीं होता मतलब application tracking system वाला जो हम आपका resume बनाएंगे only for 114 इन रुपीज में वीडियो के description लिए link मिल जाएगी जल्दी से जाके resume के लिए apply कर देना क्यूंकि कि हम बहुत सारे parameters को ध्यान में रखते हुए resume बनाते हैं हमने already 3000 प्लस resumes classic technology के experts ने बनाया है ओके तो जल्दी जाओ apply कर दो within 3 days आपको आपका नया नया resume आपके mail के तुर आपको मिल जाएगा जाओ कोई बेडावट है तो linkedin पे follow कर दो connect हो जाओ और वहां पर पूछ लेना मैं आपको linkedin पे 100% response दे देता हूँ और दोस्तो टेलेगराम क्रूप को विजाइन हो जाओ जो आपके placement के लिए career के लिए discussion platform प्रोवाइड कर देगा बिल्कुल free of cost बस दोस्तो आज के लिए